अगर आप मैगी लवर हैं तो इस मैगी को ज़रूर ट्राई करिएगा। बनाना बिल्कुल आसान है, खाने में इतनी ज़्यादा लाजवाब है कि एक बार इस तरीके से बना लेंगे तो मेरा गारंटी है कि आप बार बार बनाना पसंद करेंगे। और बहुत ही आसान तरीका है बनाना, तो चलिए इसे बनाते हैं। तो यहाँ पे लेना है थोड़ा सा बटर और एक छोटा चम्मच तेल, और इस बटर अच्छे से पिघल जाए, तेल बढ़िया से गर्म हो जाए तो बस इसमें थोड़े से बारीक कटे हुए हरी मिर्च डालेंगे और मिर्च को भी बढ़िया से फ्राई होने देंगे। अब यहाँ पे गैस को हमने स्लो पे रखा है और एक मीडियम साइज़ के प्याज को हमने बारीक कट करके लिया है और गैस को स्लो पे ही हमें प्याज को बढ़िया से भुनना है और बहुत ही अच्छा सा कलर आने देना है। तो जब आप गैस को स्लो पे रखेंगे, भुनेंगे तो प्याज का जो टेस्ट है ये बहुत ही ज़्यादा दोगुना हो जाता है। तो बस जब अच्छे से प्याज भुन जाए तो इसमें डाल देंगे थोड़े से बारीक कटे हुए शिमला मिर्च और दो मिनट के लिए और पका लीजिए, क्योंकि शिमला मिर्च जो है बहुत जल्दी पक जाते हैं तो बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। दो मिनट के बाद ही जब देखेंगे तो शिमला मिर्च को कुक हो जाते हैं। तो अब इसमें डालेंगे पानी। तो यहाँ पे हमने लेना है दो कप पानी और पानी में ना हल्का सा बॉयल आने दीजिएगा। यहाँ पे चाहे तो गैस को हाई पे कर दीजिएगा जिससे जल्दी से पानी जो है ये गर्म हो जाए। अब इसमें आधा छोटा चम्मच के जितना नमक डालेंगे और जब पानी अच्छे से बॉयल आ जाए तो इसमें हमने डाल देना है Maggi noodles. तो बस इसे इसे डालने के बाद हमें यहाँ पे Maggi masala जो मैगी के साथ मिलता है इसको डाल देना है और धीरे धीरे करके ये जो पानी है अच्छे से उबलते रहेगा और मैगी जो है ये खुलते रहेगा। तो बस हमने यहाँ पे मसाले जो है ऐड कर दिया है, इससे ज़्यादा मसाले इसमें नहीं डालें क्योंकि ये जो मसाले का फ्लेवर है ये अपने आप में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है। तो धीरे धीरे जब पानी गर्म होते गया है तो मैगी जो नूडल्स है ये खुलते गया है और इस तरीके से मेल्ट होते गया है। तो बढ़िया से जो नूडल्स है वो खुल गया है और देख सकते हैं कि सॉफ्ट थोड़ा सा हो गया है। अब क्या करेंगे, हमें ना यहाँ पे डाल देना है Cheese. तो आज हम चीज़ी मैगी बना रहे हैं तो यहाँ पे थोड़ा सा Cheese ले लिया है और इसे डालने के बाद हमें अच्छे से इसे मिला लेना है, यानी कि मेल्ट होने देना है। अगर आप Cheese Maggi खाना पसंद करते हैं या फिर बहुत ज़्यादा आपको मैगी खाना पसंद है तो आप इस तरीके से बनाना कम चीज़ों से, कम मसालों से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एकदम परफेक्ट बनेंगे। अब यहाँ पे गैस को हमने मीडियम पे रखा है और चीज़ अच्छे से मेल्ट हो गया है और नूडल्स जो हमारे हैं वो अच्छे से खिल चुके हैं, आप देख सकते हैं। नूडल्स जो है एकदम खिले खिले हो गए हैं और अच्छे से पक भी गए हैं और हल्का सा ड्राई हो गया है। अगर आपको थोड़ा सा लिक्विड खाना पसंद है तो गैस को बंद करके आप इसे सर्व कर सकते हैं, या तो फिर अगर आपको थोड़ा ड्राई करना चाहते हैं तो आप इसी तरीके से चलाते रहिए और ये दो मिनट में ड्राई हो जाएँगे। तो बस हमारा Maggi noodles बन के तैयार है। चीज़ें चीज़ें आप इसे सर्व करिए, बहुत ही यमी और लाजवाब बन के तैयार है। गाइज़ मैं याद दिला दूँ, अगर आपको मेरी आज की Maggi noodles पसंद आए तो प्लीज़ लाइक या सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताना आपको कैसा लगा। और एक बार इस तरीके से बनाएंगे तो आप बाकी सारे तरीके भूल जाएंगे। बिल्कुल सिंपल है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और लाजवाब है।